Hello students, welcome back. अब हम देखने वाले हैं एक्टिविटी नंबर फाइव। तो यहाँ पे एक्टिविटी फाइव के अंदर आप देख सकते हैं word problems हैं, इनको हम एक एक करके सॉल्व करेंगे। तो पहली word problem जो है वो यहाँ पे आपको पहले से ही सॉल्व करके दे दी गई है, ठीक है, ताकि आप यहाँ पे देखें कि किस तरह से हम लोग स्टेप्स लिखेंगे और किस तरह से यहाँ पे addition एक्चुअल में होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन रीड करता हूँ मैं। The cost of a motorcycle is 42,850 and the cost of a scooter is rupees 28,350। देखो क्वेश्चन में इतना दिया हुआ है पहले से, ऑलराइट, तो आप ये लिख दीजिए अपने सॉल्यूशन में, आंसर में लिखेंगे द कॉस्ट ऑफ मोटरसाइकिल और फिर जो जितना कॉस्ट है वो। फिर बाद में क्या दिया हुआ था, स्कूटर के बारे में बोला था, तो आप नेक्स्ट लाइन में स्कूटर के बारे में लिखेंगे, ठीक है। इसी तरह से the cost of scooter is equal to rupees twenty eight thousand three hundred fifty. उसके बाद मेन क्वेश्चन आ रहा है, देखो what is the total cost of both the vehicles. जहां पे भी वर्ड हो टोटल, सम, ऑल टुगेदर, ठीक है, तो यहाँ पे टोटल लिखा है ना, टोटल लिखा है मतलब कि इन दोनों का आपको टोटल करना है, इन दोनों का आपको addition करना है। टोटल कॉस्ट ऑफ बोथ मतलब इन दोनों का, मोटरसाइकिल और स्कूटर का addition करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इस तरह से साइड में उसको लिख देंगे, उसका addition करेंगे और फिर सेंटेंस में आप इस तरह से लिख देंगे। तो आपका आंसर क्या मिल गया, 71,200 मिल गया। तो इसी तरह से आप लास्ट में अपना आंसर लिखेंगे, thus the total cost of both vehicles is 71,200। यहाँ पे लिखा ना total cost of both the vehicles is, फिर आपका आंसर। अब ऐसे ही हम लोग सेकंड, थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। A factory manufactured 72,584 locks in the year 2013। तो ईयर 2013 में एक फैक्ट्री ने इतने लॉक बनाए, ताले, ठीक है, लॉक्स इतने बनाए, और 37,846 लॉक्स इन द ईयर 2014। तो उसके बाद 2013 के बाद 2014 में इतने लॉक्स बनाए, 37,846, ठीक है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं पहले। तो पहले हम यहाँ पे आंसर में लिखेंगे फर्स्ट हमारा statement, in 2013 the factory manufactured locks, यहाँ पे जितने लॉक्स उसमें दिए हैं वो लॉक्स हमें लिखना पड़ेगा यहाँ पे। तो 72,584 इतने लॉक्स मैन्युफैक्चर किए 2013 में। अब वैसे देखें कि 2014 में कितने लॉक्स मैन्युफैक्चर किए थे वो यहाँ पे लिखेंगे।
नेक्स्ट लाइन में हम लिखेंगे in 2014 the factory manufactured how many locks, तो जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो आपको लिखना है 37,846, ठीक है। तो ये हो गया 2013 के लिए और ये हो गया 2014 के लिए। आपको क्वेश्चन में पूछा है कि दोनों साल में मिला के 2013 और 14 को मिला के कितने लॉक्स मैन्युफैक्चर किए उसने, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप एक तरफ एडिशन कर देंगे इन दोनों का, राइट। तो मैं यहाँ पे एडिशन करता हूँ 72,584 प्लस 37,846, ये किया मैंने एडिशन। 4 और 6 कितना होगा, 10 होगा, 0 कैरी 1, 1 और 8 9, 9 प्लस 4 कितना होगा, 13, 3 कैरी 1, 1 और 5 क्या होगा, 6, 6 प्लस 8 कितना होगा, 6 और 8 होगा 14, 4 कैरी 1, 1 और 2 3, 3 और 7 कितना होगा, 10 कैरी 1, 1 और 7 8, 8 प्लस 3 11, तो यहाँ पे 11 हो गया। तो हमारा आंसर देखिए क्या है बच्चों, हमारा आंसर आया यहाँ पे one tens hundred thousand ten thousand और लाख। हमारा आंसर आया one lakh ten thousand four hundred thirty. तो यहाँ पे आप लिखेंगे the total locks manufactured in 2013 and 14 this year, like 2013 और 14, दो साल में कितने लॉक्स मैन्युफैक्चर किए, इतने लॉक्स मैन्युफैक्चर किए, ठीक है। तो आपको एक लाइन लिखनी पड़ेगी लास्ट में। तो बच्चों आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, लास्ट में एक लाइन लिखेंगे द फैक्ट्री मैन्युफैक्चर्ड, यहाँ पे लिखेंगे ऐसा, in two years, in two years the factory manufactured, ठीक है। आप ये फटाफट लिख सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन के अंदर इसके, इसकी स्पेलिंग है। द फैक्ट्री मैन्युफैक्चर्ड फिर इक्वल टू करके one lakh ten thousand four hundred thirty locks, L O C K S, that's it. तो इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप आंसर लिखेंगे और सॉल्व करेंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं third question. During a census it was found that there were two lakh thirty four thousand seven hundred eighty six males. तो एक सेंसस क्या होता है बच्चों? सेंसस वो होता है कि जैसे सरकार की तरफ से, अ, ऑफिसर्स को ये काम दिया जाता है, कुछ डिपार्टमेंट को काम दिया जाता है कि आप देखिए इंडिया में पॉपुलेशन कितनी है, ठीक है, कुछ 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 एरिया में कहाँ कहाँ पे पॉपुलेशन कितनी है, और सारे एरियाज में फिर पॉपुलेशन को देखा जाता है, ठीक है, पूछा जाता है कि मेल्स कितने हैं, फीमेल्स कितने हैं, वो सब, उसको बोलते हैं सेंसस। अपने इंडिया में लास्ट में जो सेंसस हुआ था वो हुआ था 2011 में। अब जो फिर से सेंसस होगा, मतलब सबकी पॉपुलेशन फिर से, अ, काउंट की जाएगी, वो होगी 2021 में, ठीक है, इसी साल में। तो देखिए, during a census it was found that there were two lakh thirty four thousand seven hundred eighty six males.
तो एक सेंसस के हिसाब से किसी शहर का ये होगा आंसर कि वहाँ पे मेल्स कितने हैं, इतने मेल्स हैं और फीमेल्स कितनी हैं, one lakh ninety three thousand eight hundred seventy. अब देखो लास्ट वाला नंबर यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, मतलब मतलब सॉरी यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, मुझे दिख नहीं रहा, तो मैं वहाँ पे कोई भी नंबर डाल दूँगा, ठीक है। लेट से 875 वो कर दिया मैंने। In a town find the total population of the town. आपको उस टाउन की टोटल पॉपुलेशन फाइंड आउट करनी है, मतलब आपको क्या करना है, number of males plus number of females in the town, ये करना है, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे पहले, in a town there are two lakh thirty four thousand seven hundred eighty six males, ये लिखेंगे आप, या फिर number of males in the town ऐसा करके लिखेंगे, ओके। बच्चों देखिए आपको इस तरह से सॉल्व करना होगा, आपको इस तरह से पहले स्टेटमेंट लिखना होगा, number of males in the town कितने हैं, two lakh thirty four thousand seven hundred eighty six. इस तरह से आपने फर्स्ट लाइन लिखी, फिर second line number of females in the town कितनी है, one lakh ninety three thousand eight hundred seventy five, ये लिख दिया। अब आपको जानना है कि टोटल पॉपुलेशन कितनी है, ये पूछा था, राइट। तो आप क्या करेंगे, आप एडिशन करेंगे, टोटल पॉपुलेशन कितनी है वो, उसका एडिशन आप यहीं पे करते हैं। देखो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग two three four seven eight six, ठीक है, one nine three eight seven five, इस तरह से लिख दिया। एक तरफ साइड में आप इसका एडिशन कर दीजिए, सिक्स और फाइव इलेवन होगा, वन और eight nine, nine plus seven sixteen, six carry one, one और सेवन एट, एट और eight sixteen, six carry one, one और four five, five plus three eight, यहाँ पे हो जाएगा फाइव प्लस थ्री एट हो जाएगा। थ्री प्लस नाइन क्या होगा, ट्वेल्व होगा, टू कैरी वन, और ये जो पूरा है वन टू और वन ये हो जाएगा फोर। तो आपने देखा यहाँ पे पॉपुलेशन कितनी आई, यहाँ पे पॉपुलेशन है four lakh twenty eight thousand six hundred sixty one. तो ये जो आप आंसर लिखोगे ना लास्ट में, total population of the town is, फिर आप लिखोगे four lakh twenty eight thousand six hundred sixty one, that's it. इस तरह से हम पूरे इसको सॉल्व करेंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, देखते हैं यहाँ पे। A number exceeds eight lakh seventy six thousand five hundred forty three by twelve thousand three hundred forty five. इसका मतलब क्या बच्चों, देखिए कोई नंबर है वो इस वाले नंबर से, ठीक है, कितना बड़ा है, इतना बड़ा है, ठीक है, इतना ज़्यादा है। मतलब कोई नंबर है जो इस वाले नंबर से कितना ज़्यादा है, twelve thousand three hundred forty five ज़्यादा है, ठीक है। तो वो नंबर कौन सा होगा, हमें वो पता करना है, ठीक है।
ओके, तो यहाँ पे क्या करना है हमें? हमें यहाँ पे इन दोनों को प्लस करना है सिंपली, ठीक है। अब देखो जो लिखा है पहले वो लिखेंगे फाइंड द नंबर। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आंसर में लिखना होगा द नंबर इज, ऐसा लिखेंगे द नंबर इज, और फिर बाद में इन दोनों को प्लस कर देंगे। किसको? Eight lakh seventy six thousand five hundred forty three, इसको आप प्लस करेंगे किसके साथ में? Twelve thousand three hundred forty five, right. ये आपने किया यहाँ पे। अब इसको यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, प्लस करना। थ्री और फाइव कितना होगा? वो होगा एट। फोर और फोर कितना होगा? एट। फाइव और थ्री कितना होगा? एट, ठीक है। सिक्स और टू कितना होगा? वो भी होगा एट। सेवन और वन एट, और फिर एट के नीचे ज़ीरो है, मतलब यहाँ पे एट। तो ये आपका आंसर आ गया। कितना है आपका answer? Eight lakh eighty eight thousand eight hundred eighty eight. A number exceeds this number by this, मतलब वो कौन सा नंबर था? वो नंबर था ये वाला, क्योंकि ये वाला जो नंबर है वो इस नंबर से कितना बड़ा है? इतना बड़ा है। ओके, सिंपल आपको देखो बताऊं बच्चों, जैसे कोई नंबर है, हमें नहीं पता वो नंबर कितना है, ठीक है, हमें नहीं पता वो नंबर कितना है, लेकिन ये जो नंबर है वो इस वाले नंबर से दो ज़्यादा है, ऐसा तो आपको सिंपल पता चल जाएगा ना बच्चों। तो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ क्या कि a number, there is a number which exceeds five by two, ठीक है, कोई नंबर है जो फाइव से दो ज़्यादा है, तो आप जान जाएंगे कौन सा नंबर है, वो सेवन है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे था a number exceeds this number eight lakh seventy six thousand five hundred forty three by twelve thousand three hundred forty five, तो आपको नंबर फाइंड आउट करना था। तो आप जान लीजिए बच्चों, जहां पे भी ये इस तरह से वर्ड हो ना, ये एक्सीड्स मोर बाय दिस ये वो, तो वहां पे आपको प्लस करना पड़ेगा, ठीक है। ओके, सो यहीं पे हम ये वीडियो फिनिश करते हैं। तो इसी के साथ आपकी ये एक्टिविटी नंबर फाइव फिनिश होती है। आई होप आप लोग को ये सब समझ में आया होगा जो भी मैंने समझाया है। ओके, इन केस आपको अगर कोई डाउट हो, सजेशन हो, तो आप मुझे बता सकते हैं, या फिर आप कमेंट सेक्शन में लिख नहीं पाएंगे क्योंकि कमेंट सेक्शन ऑफ रहेगा, तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करते हैं और कांटेक्ट करके आप मुझे अपना डाउट पूछ सकते हैं या फिर अपना सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। Alright, so thank you so much children, God bless you all, bye.